क्वेश्चन नंबर वन, हाल ही में किस भारतीय प्रौद्योगिकी संस्था यानी आईआईटी ने दूध में मिलावट का पता लगाने के लिए उपकरण विकसित किया है? Answer IIT Madras. Question number two, हाल ही में इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड यानी आईएमएफ ने किस अफ्रीकी देश को 80.77 मिलियन डॉलर की सहायता प्रदान की है? तो इसका आंसर होगा Burkina Faso. Question number three, हाल ही में इनोसेंट वारिद थक्केथला का 75 वर्ष की उम्र में निधन हुआ है, वह कौन थे? तो इसका आंसर होगा मलयालम अभिनेता। क्वेश्चन नंबर फोर, हाल ही में किसने लद्दाख साहित्य सम्मेलन के तीसरे संस्करण का उद्घाटन किया है? तो इसका आंसर होगा B D Mishra. Question number five, हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री ने देशव्यापी विरोध के बाद न्यायिक सुधारों को स्थगित करने की घोषणा की है? तो इसका आंसर हो जाता है इजराइल। क्वेश्चन नंबर सिक्स, हाल ही में कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ने वर्ष 2022-23 के लिए ब्याज दर बढ़ाकर कितने प्रतिशत कर दी गई है? तो answer 8.15 percent. Question number seven, हाल ही में किस देश ने कृत्रिम लक्ष्य पर सुपरसोनिक यानी एंटीशिप मिसाइल दागी है? तो इसका आंसर होगा रूस। क्वेश्चन नंबर एट, हाल ही में विश्व बैंक ने किस राज्य की बाढ़ प्रबंधन परियोजना के लिए 108 मिलियन डॉलर के ऋण को मंजूरी दी है? Answer Assam. Question number nine, हाल ही में भारत और अफ्रीकी देशों के सेना प्रमुखों का पहला संयुक्त सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया है? Answer Pune, Maharashtra. Question number ten, हाल ही में किसने बेंगलुरु में भगवान बसवेश्वर और नंद प्रभु केम्पेगौड़ा की मूर्तियों का अनावरण किया है? तो इसका आंसर होगा अमित शाह, गृह मंत्री। क्वेश्चन नंबर इलेवन, हाल ही में एनडीटीवी ने किसे गैर कार्यकारी अध्यक्ष नियुक्त किया है? तो इसका आंसर होगा UK Sinha. Question number twelve, हाल ही में चर्चा में रहा होपी किस देश में रहने वाले लोगों का एक जातीय समूह है? Answer America. Question number thirteen, हाल ही में हमजा यूसुफ किस देश के प्रथम मंत्री चुने गए हैं? तो इसका आंसर होता है स्कॉटलैंड। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, हाल ही में किस बैंक ने सिलिकॉन वैली बैंक का अधिग्रहण किया है? Answer first first citizen bank. Question number fifteen, हाल ही में गेटवे ऑफ इंडिया से एल एलिफेंटा गुफाओं तक तैरने वाले पहले व्यक्ति कौन बने हैं? तो इसका आंसर होगा IPS Krishna Prakash. Question number sixteen, हाल ही में मध्य प्रदेश के भोपाल में आयोजित इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन यानी आईएसएसएफ विश्व कप 2023 में 25 मीटर पिस्टल स्पर्धा में मनु भाकर ने कौन सा पदक जीता है? तो इसका आंसर होगा कांस्य पदक। Question number seventeen, Reliance Industries ने किसे अपना चीफ फाइनेंस ऑफिसर सीएफओ नियुक्त किया है? तो इसका आंसर होगा श्रीकांत वेंकटचारी। क्वेश्चन नंबर 18, किसने अरावली ग्रीन वॉल परियोजना का शुभारंभ किया है? तो इसका आंसर होता है श्री भूपेंद्र यादव, पर्यावरण एवं जल पर्यावरण मंत्री। क्वेश्चन नंबर 19, हाल ही में दूसरी जलवायु और पर्यावरण स्थिरता कार्य समूह की बैठक कहाँ होगी? तो इसका आंसर होगा गांधीनगर, गुजरात। क्वेश्चन नंबर 20, दूसरी G twenty framework working group की बैठक हाल ही में कहाँ संपन्न हुई है? तो इसका आंसर होता है Chennai, Tamil Nadu. Question number 21, हाल ही में रूस में किस देश में परमाणु हथियार तैनात करने की घोषणा की गई है? Answer Belarus. Question number 22, हाल ही में किस देश की पूर्व राष्ट्रपति डिल्मा वर्ना रूसेफ को न्यू डेवलपमेंट बैंक के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है? Answer Brazil. Question number 23, हाल ही में इसरो ने कितने उपग्रहों के साथ भारत के सबसे बड़े लॉन्च व्हीकल मार्क यानी three L V M three rocket का प्रक्षेपण किया है? तो answer 36। Question number 24, किसे पेंशन योजना पर पैनल का प्रमुख हाल में नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर होगा TV Somnath. Question number 25, हाल ही में महिला प्रीमियर लीग 2023 का खिताब दिल्ली कैपिटल्स को हराकर कौन सी टीम ने जीता है? तो इसका आंसर होगा Mumbai Indians. Question number 26, हाल ही में विश्व रंगमंच दिवस कब मनाया गया? तो इसका आंसर होगा 27 मार्च। इसका उद्देश्य क्या था कि थिएटर के महत्व को कई चीज़ों से परखा जा सके एवं थिएटर के महत्व को बढ़ाया जा सके। क्वेश्चन नंबर 27, हाल ही में किसने पहली दिल्ली धर्मशाला उड़ान को हरी झंडी दिखाई है? तो इसका आंसर होगा ज्योतिरादित्य सिंधिया, विमानपत्तन एवं उड्डयन मंत्री। क्वेश्चन नंबर 28, किसने वन्य जीव संरक्षण पुरस्कार 2023 हाल ही में जीता है? तो इसका आंसर होगा आलिया मीर। क्वेश्चन नंबर 29, हाल ही में S and P global rating के वित्तीय वर्ष 2024 में भारत की आर्थिक वृद्धि दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया गया है? Answer 6%। Question number 30, हाल ही में किसने फॉरवर्ड्स इंडिया लीडरशिप अवार्ड 2023 में जैन नेक्टस एंटरप्रेन्योर अवार्ड जीता है? तो इसका आंसर होगा ईशा अंबानी। क्वेश्चन नंबर 31, हाल ही में Vance Chatterjee and middle of the road cinema नामक पुस्तक का विमोचन हुआ है, इसे किसने लिखा है? तो इसका आंसर होगा अनिरुद्ध भट्टाचार्य। क्वेश्चन नंबर 32, हाल ही में एक्सिस सिक्योरिटीज़ का नया एमडी एंड सीईओ किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर होगा Pranav Haridasan. Question number thirty three, हाल ही में स्टार स्पोर्ट्स ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो इसका आंसर होगा रणवीर सिंह अभिनेता। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, हाल ही में किस बैंक ने अपनी पहली इलेक्ट्रॉनिक बैंक गारंटी जारी की है? तो इसका आंसर होगा Yes bank. Question number thirty five, हाल ही में किस राज्य के एनजीओ तपोवन को चिल्ड्रन चैंपियन अवार्ड से सम्मानित किया गया है? आंसर असम राज्य। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, हाल ही में किस देश ने राष्ट्रीय जीनोम रणनीति जारी की है? तो इसका आंसर होगा UAE. Question number thirty seven, हाल ही में भारत और किस देश ने रक्षा सहयोग पर द्विपक्षीय बैठक की है? तो इसका आंसर हो जाता है रोमानिया। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, हाल ही में किस देश ने घातक मारबर्ग वायरस बीमारी के प्रकोप की घोषणा की है? Answer Tanzania. Question number thirty nine, हाल ही में किसने कैपिटिव रोजगार योजना की शुरुआत की है? तो इसका आंसर होता है गिरिराज सिंह। इसका उद्देश्य क्या है कि योजना में ग्रामीण युवाओं को प्रशिक्षण देकर प्राइवेट कंपनियों में रोजगार दिलाया जाए। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, हाल ही में कौन सा देश शंघाई सहयोग संगठन एससीओ का संवाद साझेदारी बना है? तो इसका आंसर होगा सऊदी अरब। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, हाल ही में भारतीय मूल की कौन सी महिला अमेरिकी राज्य कनेक्ट कनेक्टिकट की सहायक पुलिस प्रमुख बनी है? तो इसका आंसर है Manmeet Colon. Question number forty two, हाल ही में टेक्सास यूनिवर्सिटी ने किसे लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड प्रदान किया है? तो इसका आंसर होता है Naveen Jindal. Question number forty three, हाल ही में बड़ाली देवव्रत वेट लिफ्टर ने विश्व युवा चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? तो आंसर होता है कांस्य पदक। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, हाल ही में किस बैंक ने वृक्षारोपण के लिए 48 लाख रुपए के दान की घोषणा की है? तो इसका आंसर होता है State Bank of India. Question number forty five, हाल ही में किसे अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ के उपाध्यक्ष के रूप में चुना गया है? Answer Ajay Singh. Question number forty six, international transgender day of visibility प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर होगा इकतीस March. Question number forty seven, why can't elephant be red पुस्तक किसने लिखी है? तो इसका आंसर होता है Vani Tripathi Tinku. Question number forty eight, हाल ही में किस राज्य में दुनिया का तीसरा व भारत का सबसे बड़ा दूसरा क्रिकेट स्टेडियम बनाया जाएगा? तो आंसर होता है राजस्थान में। Question number forty nine, Hero motor Corp के नए सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर होगा Niranjan Gupta. Question number fifty, war and women नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो इसका आंसर होता है डॉक्टर एम ए हसन। ऐसी और वीडियोस के लिए प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.